एअर इंडिया की कमान अब टाटा ग्रुप के हाथ में होगी, यानी एअर इंडिया की घर वापसी हो गई है। टाटा ग्रुप एअर इंडिया को 18,000 करोड़ रुपए में खरीद रहा है। फाइनेंस मिनिस्ट्री के department of investment and public asset management ने इसका ऐलान किया है। टाटा संस ने एअर इंडिया के लिए 18,000 करोड़ रुपए की विजेता बोली दी। टाटा की 18,000 करोड़ रुपए की बोली कामयाब रही। दूसरी बोली स्पाइस जेट के अजय सिंह ने 15,000 करोड़ रुपए की लगाई थी। टाटा की 18,000 करोड़ रुपए की सफल बोली में 15,300 करोड़ रुपए का कर्ज लेना और बाकी नकद भुगतान शामिल है। टाटा के हाथ अब एअर इंडिया और एअर इंडिया एक्सप्रेस की कमान आएगी। दीपम सचिव ने कहा कि सरकार को 100 प्रतिशत हिस्सेदारी बिक्री के एवज में टाटा से 2,700 करोड़ रुपए में नकद मिलेंगे। उन्होंने कहा कि टाटा संस की एअर इंडिया के लिए 18,000 करोड़ रुपए की सफल बोली सरकार द्वारा तय 12,906 करोड़ रुपए के आरक्षित मूल्य से अधिक है। विमानन सचिव ने कहा कि टाटा को एअर इंडिया के सभी कर्मचारियों को एक साल के लिए रखना होगा। दूसरे साल वह स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना की पेशकश कर सकती है। एअर इंडिया की घर वापसी पर रतन टाटा ने इसका स्वागत किया। एअर इंडिया की स्थापना जहांगीर रतनजी दादा भाई टाटा ने 1932 में की थी। उस समय इस विमान कंपनी को टाटा एयरलाइंस कहा जाता था। साल उन्नीस सौ सैंतालीस में देश की आज़ादी के बाद एक राष्ट्रीय एयरलाइंस की ज़रूरत महसूस हुई। ऐसे में भारत सरकार ने एअर इंडिया में उनचास फीसदी हिस्सेदारी का अधिग्रहण कर लिया। इसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में भारत सरकार ने एयर कॉरपोरेशन एक्ट पास किया और फिर टाटा समूह से इस कंपनी में हिस्सेदारी खरीद ली। दरअसल सरकार ने 2017 से ही एअर इंडिया की नीलामी की कोशिशें शुरू कर दी थीं, लेकिन कंपनियों ने ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई। इसके बाद सरकार ने ईओएल के नियमों में ढील दी और कर्ज में डूबे एअर इंडिया को खरीदने में कुछ कंपनियों ने इंटरेस्ट दिखाया। एअर इंडिया की कमान अब टाटा ग्रुप के हाथ में होगी, यानी एअर इंडिया की घर वापसी हो गई है। टाटा ग्रुप एअर इंडिया को 18,000 करोड़ रुपए में खरीद रहा है। फाइनेंस मिनिस्ट्री के department of investment and public asset management ने इसका ऐलान किया है। टाटा संस ने एअर इंडिया के लिए 18,000 करोड़ रुपए की विजेता बोली दी। टाटा की 18,000 करोड़ रुपए की बोली कामयाब रही। दूसरी बोली स्पाइस जेट के अजय सिंह ने 15,000 करोड़ रुपए की लगाई थी। टाटा की 18,000 करोड़ रुपए की सफल बोली में 15,300 करोड़ रुपए का कर्ज लेना और बाकी नकद भुगतान शामिल है। टाटा के हाथ अब एअर इंडिया और एअर इंडिया एक्सप्रेस की कमान आएगी। दीपम सचिव ने कहा कि सरकार को 100 प्रतिशत हिस्सेदारी बिक्री के एवज में टाटा से 2,700 करोड़ रुपए में नकद मिलेंगे। उन्होंने कहा कि टाटा संस की एअर इंडिया के लिए 18,000 करोड़ रुपए की सफल बोली सरकार द्वारा तय 12,906 करोड़ रुपए के आरक्षित मूल्य से अधिक है। विमानन सचिव ने कहा कि टाटा को एअर इंडिया के सभी कर्मचारियों को एक साल के लिए रखना होगा। दूसरे साल वह स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना की पेशकश कर सकती है। एअर इंडिया की घर वापसी पर रतन टाटा ने इसका स्वागत किया। एअर इंडिया की स्थापना जहांगीर रतनजी दादा भाई टाटा ने 1932 में की थी। उस समय इस विमान कंपनी को टाटा एयरलाइंस कहा जाता था।
साल उन्नीस सौ सैंतालीस में देश की आज़ादी के बाद एक राष्ट्रीय एयरलाइंस की ज़रूरत महसूस हुई। ऐसे में भारत सरकार ने एअर इंडिया में उनचास फीसदी हिस्सेदारी का अधिग्रहण कर लिया। इसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में भारत सरकार ने एयर कॉरपोरेशन एक्ट पास किया और फिर टाटा समूह से इस कंपनी में हिस्सेदारी खरीद ली। दरअसल सरकार ने 2017 से ही एअर इंडिया की नीलामी की कोशिशें शुरू कर दी थीं, लेकिन कंपनियों ने ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई। इसके बाद सरकार ने ईओएल के नियमों में ढील दी और कर्ज में डूबे एअर इंडिया को खरीदने में कुछ कंपनियों ने इंटरेस्ट दिखाया। Sky news global report.